आइए आज हम जानते हैं धन रेखा के विषय में। अक्सर हम देखते हैं कि कोई व्यक्ति आज साधारण है या दो महीने पहले, साल भर पहले तक बिल्कुल साधारण था और अचानक से आज बहुत ही अमीर हो गया। आखिर इतना इतना पैसा अचानक से कैसे आता है? इतना धन लक्ष्मी मेहरबान किस प्रकार हो जाती है? वैसे व्यक्ति के हाथ में कौन सा रेखा पाया जाता है जिस कारण वो बहुत ही कम मेहनत में अत्यधिक धनवान हो जाता है? और कुछ लोग बहुत कड़ी मेहनत करते हैं फिर भी साधारण ही रह जाते हैं। वैसे व्यक्तियों के विषय में एक रेखा पाई जाती है जो इस स्थान से, हाँ, हथेली के इस स्थान से निकलकर सीधे वो बुध पर्वत की ओर चली जाती है। ऐसे लोग बिजनेस में अचानक से तरक्की करते हैं। ऐसा माना जाता है कि धन उसके पास खुद चलकर आता है, वो धन के पास नहीं जाते। उनकी थोड़ी मेहनत को बहुत ज़्यादा तरक्की मिलती है। किसी व्यक्ति के हाथ में इस स्थान से निकलकर कोई रेखा सूर्य पर्वत की ओर चली जाती है, वो व्यक्ति भी बहुत ज़्यादा तरक्की करता है। कोई रेखा आयु रेखा से निकल के गुरु में चले जाएं, वैसे व्यक्ति भी बहुत ज़्यादा तरक्की करते हैं। ये रेखा स्पष्ट और क्लियर होनी चाहिए। साथ ही साथ ये बहुत ज़रूरी है कि उस व्यक्ति के ये गुरु पर्वत अच्छे उभार लिए हुए हों, स्पष्ट हों, ये दबे हुए नहीं हों। सूर्य पर्वत, ये शनि पर्वत, ये सूर्य पर्वत, ये बुध पर्वत, ये सभी जितने भी आप लोगों ने देखे होंगे, जितने भी पैसे वाले जिनके पास बहुत ही ज़्यादा अकूत संपत्ति है, उन लोगों के हाथों में देखने से ये मिलता है कि उन लोगों, उन व्यक्तियों के हाथों के ये पर्वत गुरु, शनि, सूर्य, बुध, ये सब पर्वत काफ़ी उभार लिए हुए होते हैं। हाथों में इतने उभार लिए हुए होते हैं कि वो छूने से देख, दूर से सपाट करके देखने से पता चलता है कि वो पर्सन इंसान का हथेली के बनिस्बत ऊंचा है। इस उंगली के बनिस्बत, इस हथेली के बनिस्बत ये पर्सन ऊंचा रहता है, पर्वत के समान, इसलिए इसे पर्वत कहा गया है। ये होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये ऐसा पर, हाथी पर्वत आपके भी हाथों में है और साथ ही साथ ये सारी लकीरें, इनमें से कोई एक लकीरें, दो लकीरें आपके हाथों में हैं, तो आपको अकूत संपत्ति प्राप्त करने से कोई नहीं रोक सकता।
अकूत संपत्ति के लिए पर्वतों का पुष्ट होना बहुत ज़रूरी है। भाग्य रेखा भाग्य रेखा चंद्र से निकलकर, चंद्र से निकलकर शनि में चली जाती है, इसको हम लोग भाग्य रेखा कहते हैं। ये रेखा करीब करीब सभी लोगों के हाथों में पाई जाती है, लेकिन सभी लोग अमीर नहीं बन सकते। अगर भाग्य रेखा में इस प्रकार से दो तीन रेखा निकलकर चंद्र से सपोर्ट करे तो वो फिर उसको काफ़ी मजबूत करती है, वो आदमी काफ़ी तरक्की करता है। अगर भाग्य रेखा स्पष्ट है आपके हाथ में और आपके पर्वत अच्छे हैं तो आप काफ़ी तरक्की करेंगे। अगर भाग्य रेखा को कोई रेखा काट देता है, अगर ये भाग्य रेखा है, कोई रेखा इसको काटती है तो ये नकारात्मक संकेत है, ये काटने से नकारात्मक हो जाता है, मतलब आपकी तरक्की रुकेगी। सूर्य पर्वत और शनि पर्वत। आइए हम नेक्स्ट फिगर में थोड़ा सा इसे स्पष्ट रूप से समझते हैं। किसी व्यक्ति के विशेष के हाथ में सारे पर्वतें अच्छे पोजीशन पर हो, काफ़ी उभरी हुई हो और एक रेखा जो है शनि और सूर्य को आपस में जोड़ने का काम करे तो वो आदमी रातों रात बहुत ही ज़्यादा तरक्की करेगा, बहुत ही ज़्यादा धनवान होगा। ये रेखा देखकर हम ये पता कर सकते हैं कि वो व्यक्ति अचानक से धनवान होगा। या कोई रेखा कोई रेखा अगर शनि रेखा इस प्रकार से है भाग्य रेखा के रूप में, इससे एक रेखा निकल के गुरु पर्वत की ओर चली जाए या फिर सूर्य पर्वत की ओर स्पष्ट रूप से चली जाए तो ऐसा व्यक्ति भी रातों रात काफ़ी तरक्की करता है, काफ़ी आगे बढ़ता है। आज के अंक में इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।